कि यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है आज का दो डिस्केशन होने वाला है वो रिंटल इंकम को लेकर के हैं रिंटल इंकम पर जो चेंजे सहकार ने किये हैं आज सारा डिस्केशन उसी के उपर हम करेंगे डिस्केशन दो फैक्स के उपर है नमबर वन आपके रिंटल इंकम पर टीडियस का अमेंडमेंट आया है दूसरा आपके रिंटल इंकम पर टैक्सेबिलिटी का इफेक्ट आया है ये दोनों चेंजेस आपके किस ने किये थे फैनाइनस एक्ट दो हजार चॉबिस ने ये दोनों चेंजेस किये थे इनी के उपर आजम डिस्केशन करेंगे पर ले डिस्केशन हमारा होने वाला है टीडियस को लेकर के टीडियस में एक एक दस दो हजार चॉबिस के बाद आनवर्ड्स ये चेंज जो है वो रेट में रिडक्शन किया गया है रेट रिडियूस किया गया है किसका लैंड एंड बिल्लिंग का लैंड बिल्लिंग का जो टीडियस का रेट था उसको रिडियूस किया गया है ये रेट अब जो है रिडियूस होने के बाद ये हो जाएका टू परसे था, land and building ये 10% हुआ करती थी और plant and machinery ये 2% हुआ करती थी तो अब ही क्या है कि आपकी जो land and building है उसको भी ये simultaneously now land and building को भी अब ये 2% पर लेके आए है इसका मतलब मान लीजे एक लाग रुपए की आपकी एक लाग रुपए का आपका expenditure था इसको आपको payment करना है और आप 2% TDS deduct करेंगे और 98,000 payment कर देंगे अपने vendor को ठीक है ये बात हमारी clear होगा है दूसरा जो change आया है और जो major change आया है वो है flexibility को लेकर के flexibility of rental income गौर्ट से समझेगा इसको rental income की जो taxability थी हम लोग पहले क्या करते थे before for tax tax saving tax saving के अलिए हम लोग क्या करते थे rental income में की अगर हमारी कोई कॉमर्शियल प्रॉपर्टी है for example कोई कॉमर्शियल प्रॉपर्टी है उससे हमको rental आता है और और certain expenditure भी हम करते थे मगर ये certain expenditure not exceeding considering की 20% होगा इससे उपर नहीं आता था अब अगर आपने 100 रुपए की rental कमाई है 20 रुपए हमने खर्चा मान लीजिए उस पर हुआ actual कर्चा 80 रुपीज का उसके profit होता था ये income होती थी इसको हम लोग पहले income दिख लेते हैं 80 रुपीज की income होती थी इससे पहले जो before में क्या करते थे कि जो 80 रुपीज की आपकी income थी इसको हम लोग PL balance sheet वगरा बना करके क्या करते थे हमने 100 रुपीज यहां पर income दिखा दी और expenditure जो हमने दिखाए actual प्लस additional हमने total expenditure ही दिखा दिया 80 रुपीज का और जो हमारी income पहले 80 हुआ करती थी वो आप convert हो गई profit में 20 रुपीज की substantially आपने अपने income को घटा दिया और चूकि अब ये PGBP के अंदर इसको आप लेके जा रहे थे जूकि PL और balance sheet आपकी PGBP के अंदर बनती है तो आप ने इसमें दिखाया 20 रुपीज का profit इसमें हमको 20 रुपीज का profit हुआ है और अब हम इसके उपर आपको tax दे देंगे यह प जानकारी लग गई और सरकार निकार नहीं जी अब आप ऐसा नहीं करेंगे तो अब हम क्या लिखते हैं 2024 onwards मतलब की जब AY 25 26 का जबाप ITR भरेंगे इसका financial year 24 25 जब होगा तो आप क्या करेंगे ऐसी सारी rental incomes को सरकार ने अब कहा है कि यह house property के अंदर ही दिखाना है यह आपको house property में ही दिखाना है इसको आपको PG BP के अंदर नहीं दिखाना है यह आपकी rental income ही मानी जाएगी इसको आप income ही लेंगे इस विल बी treated as incomes and not profits चीक है तो यहाँ पर यह बहुत बड़ा इन्होंने change कर दिया है कि जितनी भी rental incomes आ रही है related to properties रेंडल income related to properties वो जो है अब आप house property के अंदर ही classify करेंगे PG BP के अंदर इसको classify नहीं करेंगे इसका मतलब यह income रह जाएगी और यह profit अब नहीं कहलाएगा अब आप कहेंगे सर plant and machinery का क्या होगा तो plant and machinery के लिए other sources में अभी भी taxability हो रही है plant and machinery की अभी भी other sources में taxability हो रही है अगर आपका यह main business नहीं है तो और अगर आपका यह main business है rental of plant and machinery आपने GST ही rental of plant and machinery का ले रखा है तो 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 फिर यह आपका PG BP को जाएगा स्विटली अगर आप यहाँ पर कहते हैं कि सर हमने commercial properties का ही business का रखा है यह जितनी भी बात है यह ancillary मान लीजिए इसको कि आपके पास property जो है वो ancillary है ancillary मतलब कि extra main business नहीं है आपका यह लेकिन हम लोग क्या करते थे कि इनको भी अपना business बना करके PNL में डाल करके हम लोग क्या करते थे इसको profit में convert कर देते थे यह सरकार ने अब बना कर दिया है similarly अगर आपका यह main business हो जाता है similarly अगर इसको आप हम अपने main business में qualify कर लेते हैं तो क्या होगा कि अगर आपका rental का main business है तो भी आप इसको PGBP के अंदर लेके जा पाएंगे मतलब कि आपने private limited companies वगरा बना रखी हैं जिसमें जो objects हैं उसमें आपने rental income ही दिखाई हुई है तो यह आपका PGBP हो जाएगा या फिर आपने GST number आप proprietorship firm है आपकी यह आपने GST number ले रखा है तो भी आपका main business हो जाएगा अगर आपके अबल properties own करते हैं आपकी जो balance sheet है उसके अंदर properties आ रही है और आपका main business ही rental वाला है तो आप इसको PGBP के अंदर लेके जाएंगे अनिता यह PGBP के अंदर qualify नहीं होगा अगर आपका यह ancillary business है ancillary income हो रही है जिस विल always be taken under house property इसका मतलब कि जो हम लोग additional expenses दिखाते थे वो अब allow नहीं होंगे allow ही नहीं होंगे क्योंकि यह PGBP नहीं रहे गया यह अब house property की income है यह आज का discussion था इसके उपर मैं उमीर करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा यह फूपल रहा होगा session मिलते हैं अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार